एक गाउ में एक परिवार रहा करता था जिसमें एक पती-पतनी राज और साक्षी और उनकी आठ साल की छोटी बेटी नीना रहा करती थी। राज और साक्षी दोनों रजाई बनाने का काम करा करते थे और उसे पैसे कमा कर अपना घर चलाते थे। राज और साक्षी की बनाई हुई रजाई, पूरे गाउ में प्रसिद्ध थी और सब लोग उनकी कलाकारी की बहुत प्रसंचा करते थे। एक गाउ में एक रिशी बाबा अपनी भेक्षा मांगने आये थे। बेटा, मैं एक रिशी मुनी हूँ, कृपया मुझे कुछ खाने को दे दो। रिशी मुनी की बाद सुनकर राज और साक्षी दोनों उनके लिए खाना लेकर बाहर आ जाते हैं। हे रिशी मुनी, हम आपके लिए खाना लेके आये हैं। कृपया हमारी सेवा सुईकार कीजिए। हे रिशी मुनी, आप रात को कहा रुकेंगे। बेटा, मैं यहां तपस्या करने आया हूँ, इसलिए किसी शान्त जगह को धून रहा हूँ। राज ने देखा इतनी ठंड में रिशी मुनी के पास ओडने के लिए ना तो कोई चादर थी और ना ही कमबल। ए रिशी मुनी, इतनी ठंड में आप कैसे रहेंगे। हम आपको एक रजाई भेट देना चाहते हैं। इससे आपको ठंड नहीं लगेगी। रिशी मुनी राज और साक्षी की भेट से बहुत खुश हो जाते हैं और उन दोनों को एक वर्दान देते हैं। हे रिशी मुनी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। साक्षी की बारे में पता नहीं लग पाता। राज आधिरात को ही साक्षी को ढूनने चला जाता है। अरे राज भाई, क्या हुआ, किसे ढून रहे हो? कौन खो गया? इतना वक्त हो गया और साक्षी घर वापस नहीं आई। अरे, तो अकेले क्यों ढून रहे हो? मैं भी मदद कर देता हूँ। गाउवाले थोड़ा आगे जाकर देखते हैं। खाई में कोई औरत गिरी पड़ी है। गाउवाले जल्दी से राज को खबर देने जाते हैं। राज जैसे ही साक्षी को देखता है, वो बहुत रोता है। राज साक्षी के बिना बहुत कमजोर पड़ जाता है, जिसकी स्कूल के फीस तीन महीने से नहीं दी, इसलिए मैडम ने बोला कि अगर अगले महीने तक फीस नहीं भरी तो स्कूल से निकाल देंगे। राज ये सुनकर बहुत दुखी हो जाता है। कोई बात नहीं नीना बेटा, हम तुम्हारी फीस भर देंगे, तुम बेफिक्र होकर स्कूल जाओ, अब मुझे साक्षी को भूलना होगा, मेरे उपर मेरी बेटी की जिम्मेदारी है और मुझे उसका भविश्य बनाना है, मैं अब बहुत महनत करूंगा और नीना को किसी भी चीज की कमी नहीं होने दूंगा, राज जी जान से एक महिने तक काम करता है, और नीना के फीस भर देता है, वो धीरे धीरे साक्षी को भुला देता है, और जिन्दगी में आगे बढ़ जाता है, जब नीना थोड़ी बड़ी हो जाती है, तो वो भी अपने पापा के साथ रजाईयां बनाने में मदद करने लगती है, एक दिन राज के पास एक परी गरीब औरत के रूप में उससे मिलने आती है, राज वो जादूी रजाईयां बनाने वाले तुम ही हो ना? जी मैडम, वो मैं ही हूँ, बताईए आपकी क्या सेवा कर सकते हैं? मेरे घर में बच् सुनकर बहुत भावुक हो जाता है, और रजाईयां बनाने के लिए राजी हो जाता है, दो दिन बाद फिर परी राज से मिलने आती है, राज क्या मेरे बच्चों के लिए रजाईयां तैयार है? अरे हाँ हाँ, अब उनको ठंड नहीं लगेगी, आप रजाईयां ले इसलिए मैं तुम्हें एक बहुत ही अच्छा उसर देना चाहती हूं, मैं तुम दोनों की शुद्धा आत्माओं को शरीर से निकाल कर अपने जहां में लेके जाना चाहती हूं, जहां तुम हमारी दुनिया के लिए रजाईयां बनाया करोगे, वहां तुमको किसी भी प्र का कोई दुख नहीं होगा राज ये सब सुनकर बहुत उत्साहित हो जाता है और परी की बात पर सहमती दे देता है परी राज और नीना के सामने कोई जादुई मंत्र बोलती है और वो दुनों अपने शरीर को छोड़ कर एक नई दुनिया में चले जाते हैं उस दुनिया में आकर राज और नीना को बहुत हलका महसूस होता है वो दुनिया बहुत ही भयानक होती है वहां हर जगह से डरावनी आवाजें आ रही होती है वो दुनिया बहुत ही रहस्यमई होती है पापा मुझे बहुत डर लग रहा है मुझे तो हो परी भियां दिखाई नहीं दे रही उस परी ने हमें जासा दिया है, वो हमें भूतिया दुनिया में ले आई है, और हमें फूत बना दिया है पापा, हम यहां कहां रहेंगे, और हम तो यहां किसी को भी नहीं जानते तब ही उनके सामने एक चुडैल प्रकट हो जाती है कैसी लगी हमारे दुनिया पापा, चुडैल, यहां चुडैल है तुम कौन हो, हम यहां क्या कर रहे हैं तुम दोनोंने मुझे नहीं पहचाना मैं वही परी हूँ, जिसने तुम्हें नई दुनिया में आने का वादा किया था यही है वो नई दुनिया अब तो तुम यहां आ गय हो अब तुम मेरी मर्जी के बिना यहां से बाहर नहीं जा सकते और नहीं तुम्हें तुम्हारा शरीर मिल सकता है तुम्हारा मुझ से और मेरी बेटी से क्या काम है तुम्हारे हाथ में जादू है और वो जादू बहुत कीमती है मैं उसे अपने लिए इस्तमाल करना चाहती हूँ इतना कहने के बाद चुडैल राज और नीना को भूत बना कर अपने पास बंदी बना लेती है और उनसे एक बहुत बड़ी रजाई बनाने को कहती है पापा मुझे यहां बहुत डर लग रहा है मैं यहां आड नहीं रुख सकती तुम चिंता मत करो बेटी मैं कोई ना कोई उपाय निकालता हूँ राज और नीना के साथ वहां एक और कैदी भूत था जो चुडैल के लिए खाना बनाया करता था उसका नाम लक्षे होता है क्या चुडैल ने तुम्हें भी बंदी बनाया है हाँ क्या तुम भी यहां कैदी हो हाँ मैं अपनी दुनिया का एक बहुत ही अच्छा बावर्ची था और चुडैल की नजर मुझे पर पड़ गई तब ही मैं यहां उसके लिए खाना बनाता हूँ मुझे तुख हुआ यह देखकर कि उसने आपकी छोटी बेटी को भी बंदी बना लिया है हमें कैसे भी करके इस चुडैल के चुंगल से निकलना होगा मुझे एक रास्ता पता है हमारे शरीर चुडैल के कमरे में बंद है एक बार बस वो हाथ में आ जाए हाँ तुम सही कह रहे हो लेकिन हम उससे लड़ेंगे कैसे पापा हम मुझे से नहीं लड़ेंगे ये तो गलत है ना आप हीने तो सिखाया जहां दया और प्यार है वह सब कुछ अच्छा होता है तो हम भी उसके साथ अच्छा करेंगे तब ही तो वो चुडैल बदलेगी तब से राद चुडैल के लिए जादूई रजाई बनाना शिरू कर देता है कुछ दूनों बाद वो जादूई रजाई पूरी बन जाती है और वो उस चुडैल को भेट में देने के लिए जाते हैं अरे वाँ! बन गई मेरी रजाई! चुडल जैसे उस जादू रजाई को ओड़ती है तो उसकी नर्मी से रोने लगती है इस रजाई ने मुझे मेरे बच्चों की याद दिला दी मैं जब जिन्दा थी तो बहुत गरीब थी और मेरे दो बच्चे भी थे मेरे पास ओड़ने के लिए सिर्फ एक चादर थी और ठंड से मेरे बच्चों को बहुत ठंड लगती थी एक तो भूक उपर से ठंड जिसकी वजह से मेरे बच्चे बीमारी से मर गए चुडल को अपने बुरे कर्मों का एहसास होने लगा था और उसे वाकिस सब पर भी तरस आने लगा था चुडल सब को उसका शरीर वापस कर देती है और उन्हें वापस अपनी दुनिया में भेज देती है इस अच्छे काम की वजह से वो मुक्त हो जाती है उस दिन के बाद से राज और नीना गाओं के सब गरीब और बेखर लोगों के लिए रजाईयां बनाया करते थे और उन्हें मुफ्त में भीट कर दिया करते थे